Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए Dividend धमाका, एक ऐसा स्टॉक जो कि आज की डेट में 220 222 के आसपास ट्रेड कर रहा है और आज ही इक्कीस रुपए से ऊपर का इसने Dividend डिक्लेयर कर दिया। उससे इंपॉर्टेंट बात, आपको यकीन नहीं होगा, अभी कुछ टाइम पहले यानी कि चार पांच महीने पांच महीने पहले ही इसने सोलह रुपए के आसपास का Dividend दिया था। टोटल Dividend अगर आप देखते हो तो शेयर में 21 प्लस 16 सीधे सीधे 37 के आसपास। अब आपको हो गया यार ये तो मतलब दो सौ, दो सौ रुपए का शेयर ये आसपास चल ट्रेड कर रहा था और इतना डबल का इसने बीस परसेंट के आसपास का Dividend तो डिक्लेयर कर दिया इसने, भाई और क्या चाहिए। ये कंपनी है ही कुछ ऐसी, अपने शेयर होल्डर्स को हमेशा Dividend से खुश रखती है। तो चलिए बात करते हैं स्टॉक की डिटेल में। आज रिजल्ट आया है, Dividend आया है, कब की रिकॉर्ड डेट है, उन सारी बातों पे फोकस करते हैं छोटे से वीडियो में। बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की। आज का अगर क्लोजिंग प्राइस देखोगे तो 222, लेकिन लास्ट प्राइस देखिए 224 के आसपास पहुंच चुका है। तो कहीं ना कहीं आपको लग रहा होगा डिलीवरी देखिए 45% की, लेकिन भाई रिजल्ट जो आया है वो मार्केट क्लोजिंग आवर्स के बाद आया है। तो हिंदुस्तान जिंक का रिजल्ट कब आया आपके मन में क्वेश्चन होगा। तो ये छह साढ़े छह बजे के आसपास नतीजे आए हैं और नतीजे देखिए, पहले डिटेल में आपको Dividend के बारे में बता दें। देखिए ये Dividend जो आप देख रहे हो ना, इंटरिम Dividend, कंपनी ने इक्कीस रुपए तीस पैसे का Dividend डिक्लेयर किया। बहुत ही जबरदस्त। अगर आप परसेंटेज वाइज, क्योंकि परसेंटेज फेस वैल्यू के हिसाब से देखता है तो 1065% है, लेकिन मैं इसको कहूंगा जबरदस्त Dividend, 9000 करोड़ का Dividend. और इसकी रिकॉर्ड डेट कब है? कभी भी Dividend आप कहीं से भी देखोगे ना, कहीं से भी सुनोगे Dividend, तो रिकॉर्ड डेट आप जरूर ध्यान रखा कीजिए। देखिए जैसे यहाँ पे रिकॉर्ड डेट कितनी है जो मैं देख पा रहा हूं पे अक्टूबर 28 की रिकॉर्ड डेट है। मतलब आपको Dividend कब मिलेगा यही रिकॉर्ड डेट से आपको तय होता है मिलेगा या नहीं मिलेगा। कब मिलेगा वो तो कंपनी ने डिसाइड कर रखा है, भाई ये रिकॉर्ड डेट है, पेमेंट डेट भी कंपनी एक पेमेंट डेट होती है उसके बेसिस पर। और कोई क्वेश्चन आपको Dividend से रिलेटेड होना कि मैं एलिजिबल हूं नहीं हूं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उसको देखिए, समझिए कि कब या आप एलिजिबल हो नहीं हो, आपको शेयर कब खरीदना है। बहुत सारे लोगों को एक क्वेश्चन होता है कि मुझे शेयर अगर इक्कीस रुपए का Dividend है, मतलब सीधे सीधे यहाँ पे दस परसेंट के आसपास का Dividend मिल रहा है, तो मुझे शेयर कब खरीदना है कि जो मैं एलिजिबल हो जाऊं Dividend के लिए। अभी भी आप खरीदोगे तो एलिजिबल ही रहोगे, लेकिन एक बात ध्यान रखें, Dividend के अनाउंसमेंट के बाद शेयर में जंप आता है, नो डाउट, लेकिन जब एक्स Dividend डेट आएगी ना, वो सारा प्राइस आपका एडजस्ट हो जाता है, मतलब इसी प्राइस से ही सारा Dividend आपको दिया जाएगा, तो सारा एडजस्ट हो जाता है इसलिए। लेकिन अभी इतना जब अच्छा Dividend है तो जंप तो आना ही है, तो जंप जरूर आता है। तो अभी रिजल्ट भी देखते हैं इसका, और Dividend की एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए आप समझ सकते हो Dividend के बारे में और क्वेश्चन है तो वीडियो को देखिए जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब रिजल्ट कैसा रहा, अब रिजल्ट कैसा रहा ये देखिए, अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट जो कंपनी का यहाँ पे है उसको देखते हैं, समझते हैं। ये नंबर्स कंपनी ने यहाँ पे दिए हैं और हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे एक एक क्वार्टर करके डिटेल बात करें।
रिवेन्यू की सबसे पहले टोटल इनकम की बात करते हैं। टोटल इनकम जरा देखिए यहाँ पे कंपनी ने सबसे पहले ये नंबर जो है वो सारे करोड़ में है, ये ध्यान रखें। तो 6050 करोड़ का टोटल इनकम जो कि पिछले साल कितना था वो इंपॉर्टेंट है। तो लास्ट ईयर ये था आपका 5101 करोड़, तो जंप आपको टोटल इनकम में दिख रहा है और पिछले क्वार्टर के हिसाब से भी बढ़िया जंप आपको टोटल इनकम में देखने को मिल रहा है। क्या ये टोटल इनकम प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ गया है नहीं गया है, उसको देखते हैं, समझते हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़िया जंप 2087 करोड़ से जंप करके कितना चला गया 2622 करोड़, यानी कि सीधे सीधे 500 करोड़ के आसपास, 600 करोड़ के आसपास का जंप आपको इस रेंज में देखने को मिल रहा है। अब मैं आपको लेके चलता हूं profit for the period, net profit को देखते हैं और समझते हैं। देखिए नेट प्रॉफिट कितना है यहाँ पे, इस एरिया को देखिए। अब आप नेट प्रॉफिट को जो मुझे दिख रहा है थोड़ा सा ड्रॉप। अब ये ड्रॉप क्यों हुआ? क्योंकि टैक्स एक्सपेंसेस अगर आप देखोगे उसकी वजह से नेट प्रॉफिट में आपको ड्रॉप दिख रहा है, क्योंकि नेट टैक्स एक्सपेंसेस यहाँ पे 682 करोड़ के हैं और इसी वजह से लास्ट ईयर का जो नेट प्रॉफिट था वो 2081 करोड़ से ड्रॉप होके 1940 करोड़ के आसपास आया। तो कोई घबराने वाली बात नहीं है, टैक्सेशन की वजह से यहाँ पे प्रॉफिट में आपको डिप देखने को मिल रहा है और अर्निंग पर शेयर में भी डिप देखने को मिल रहा है। लेकिन कंपनी ने शेयर होल्डर को माला माल कर दिया है, किसकी वजह से? डिविडेंड की वजह से। अब जरा पुराने डिविडेंड को देख लीजिए, अब आप खुश हो जाओगे। देखिए अभी कुछ टाइम पहले की बात है, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, जब इस कंपनी का फाइनल रिजल्ट आया था, यानी कि मई 2020। जरा देखिए सोलह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड। 2019 में इसने डिविडेंड डिक्लेयर नहीं किया, थोड़ा हालत खराब थी, लेकिन उससे पहले 2018 में 20 आ, क्या कहते हैं रुपए का डिविडेंड इसने इसी अक्टूबर नवंबर महीने में डिक्लेयर किया था। आप देख सकते हो सीधे सीधे इससे आपको हिसाब किताब लग जाता है कि कंपनी दो बार डिविडेंड देती है। और इससे पहले भी देखिए ये मार्च के टाइम पे सत्ताईस रुपए का डिविडेंड दिया था, उससे पहले चौबीस रुपए का डिविडेंड दिया था। तो ये कंपनी अक्सर डिविडेंड की बेताज बादशाह मानी जाती है और ये वेदांता की कंपनी है, याद रखें इसको, वेदांता की कंपनी और एक ऐसी कंपनी है जिसमें सरकार की हिस्सेदारी और वेदांता की हिस्सेदारी यानी कि पब्लिक प्राइवेट का एक जबरदस्त Hindustan Zinc share है। अब जरा देखिए डिटेल इस शेयर की। हिंदुस्तान जिंक की अगर मैं बात करूं, देखिए हिंदुस्तान जिंक हमारे पास, देखिए अभी हिंदुस्तान यूनिलीवर का भी रिजल्ट आया था। ये ये अगर देखा जाए इसमें सिल्वर बहुत ही मेजर कंपोनेंट यहाँ पे सिल्वर भी है। फिर मैं सिल्वर की डिटेल आपको दिखाता हूँ क्योंकि सिल्वर के नंबर्स कैसे रहे हैं वो भी आपको पता लग जाएगा। ये देखिए ये पूरा का पूरा, जब भी आप किसी चीज को देखते हो समझते हो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव, तो सेगमेंट वाइज जिंक लेड, अभी हम कुछ दिन पहले हम बात कर रहे थे जब जिंक एयर बैटरी की बात कर रहे थे, तो जिंक का भी इसका मेजर कंट्रीब्यूशन 4249 करोड़ और सिल्वर मेटल 1242 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू सिल्वर मेटल का। तो आप देखिए जिंक सिल्वर ये इसके मेजर हैं, जिंक लेड सिल्वर और लेड, लेड एसिड बैटरी में मेजरली लेड यूज होता है, तो लेड का भी ये एक मेजर यहाँ पे माइनिंग करता है, उनको प्रोसेस करता है जितने भी मेटल्स यहाँ पे है, तो जिंक, लेड, सिल्वर इसका मेजर एरिया यहाँ पे आता है। तो अब मैं आपको सीधे लेके जा रहा हूँ इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ, थोड़ा सा आपको डिटेल यहाँ पे मिलेगी। शेयर होल्डर पैटर्न में एक जो मुझे अच्छी खबर नहीं लगी कि यहाँ पे वेदांता ने अपने शेयर्स गिरवी रखे हुए, प्रमोटर्स ने बाईस परसेंट शेयर्स गिरवी रखे हुए इस क्वार्टर में, ये ध्यान रखें। क्या पता क्या पता यहाँ पे वेदांता की डीलिस्टिंग के लिए पैसा चाहिए होगा इसलिए गिरवी रखे हुए, लेकिन ये 22.8% गिरवी रखे हुए शेयर आ चुके हैं नंबर्स में। और म्यूचुअल फंड की होल्डिंग पिछले कुछ टाइम में थोड़ा सा मैं कहूँगा कम, अभी सितंबर क्वार्टर में हुई, उससे पहले पूरी की पूरी थोड़ा बहुत थी। यहाँ पे देखते डिटेल देखिए, सबसे पहले प्रमोटर के हिसाब किताब देखिए। प्रमोटर कौन है? वेदांता लिमिटेड। कितनी होल्डिंग है इसकी? ऑलमोस्ट आप देखिए 64.92%। और इसके अलावा और किसकी होल्डिंग यहाँ पे है? वो सरकार की भी यहाँ पे अच्छी खासी होल्डिंग है। रिटेल निवेशक कितने हैं? देखिए डिविडेंड वाले लोग तो इसमें बहुत सारे इन्वेस्टेड रहते हैं, रिटेल निवेशक फिर भी इसमें ज्यादा नहीं है, एक लाख चवालीस हजार लोग इसमें इन्वेस्टेड है। और जरा इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग की बात करें, म्यूचुअल फंड देखिए बहुत कम म्यूचुअल फंड है, बहुत कम फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशक भी, बहुत कम शेयर्स हैं इसमें। अगर आप ओवरऑल देखा जाए तो बस एक परसेंट के आसपास का है, लेकिन काउंट शेयर का आपको ज़्यादा दिख रहा होगा, ऑलमोस्ट चार करोड़ चालीस लाख के आसपास है। म्यूचुअल फंड वाले के पास एक करोड़ तेईस लाख शेयर है, लेकिन परसेंटेज बहुत कम है। इंश्योरेंस कंपनीज के पास अच्छे खासे शेयर है, आठ करोड़ सत्तानवे लाख शेयर है, जिसमें एल आई सी के पास मेजर होल्डिंग है। अब हिंदुस्तान जिंक की थोड़ा डिटेल जैसे हम देख रहे थे, मार्केट कैपिटलाइजेशन 94,000 करोड़। अगर पी रेशियो देखा जाए, डिविडेंड यील्ड देखे कितनी जबरदस्त है, डेट कंपनी के ऊपर ना के बराबर है। पिछले कुछ टाइम में झटके जरूर लगे हैं, लेकिन ओवरऑल फिर से बढ़िया प्रॉफिट यहाँ पे दिखा है और माला माल स्टॉक आपको डिविडेंड से ही कर देता है। टेक्निकल एनालिसिस पार्ट पे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। देखिए ये देखिए अब आप, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो आपको क्रिएट किया था जिसमें मेटल सेक्टर के बारे में मैंने आपके सामने बात करी थी और उस मेटल सेक्टर के करेक्शन के रेजोल्यूशन की बात करी थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट वो वीडियो आप देख सकते हो फिर से लेटेस्ट वीडियो में जाके उसको, और उसी तरीके से जो मैं अभी आपको सिचुएशन दिखाता हूँ बिल्कुल वो करेक्शन रिजॉल्व होता हुआ और जिस जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट थी वो फुलफिल होती हुई नजर आ रही है। देखिए पूरी की पूरी डाउन ट्रेंड की लाइन जो खत्म हुई थी वो इस मूव से अगर आप देखोगे इस शेयर को ये कहां से कहां पहुंचा है, कहां से कहां, मतलब अभी कुछ टाइम पहले। लेकिन हमें क्या चाहिए होता है, थोड़ा सा पॉजिटिविटी चाहिए होती है। एंट्री लेने से पहले आपको अपना रिस्क खत्म करना होता है। तो आप देख सकते हो इस स्टॉक की अगर मैं करेक्शन की बात करूं, ये 120 के लेवल से जंप करके 260 के लेवल तक गया था without any major correction. Now what we need when any stock jump like this, we need a correction for entry and we got the correction. अब देखिए ये करेक्शन डिविडेंड की अनाउंसमेंट जरूर हुई है, लेकिन ये अकेला यही स्टॉक नहीं है, पूरे मेटल सेक्टर में एक डिफरेंट चीज देखने को मिली और सिमिलर काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट मुझे पूरे मेटल सेक्टर में देखने को मिला है। और आरएसआई पे भी जो रैली आई थी हल्का सा करेक्शन यहाँ पे जरूर आया था और ये करेक्शन देखिए ये भी रिजॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है। अब डिविडेंड की अनाउंसमेंट करिए तो फिर से शेयर आपको यहाँ पे उछलता हुआ नजर आएगा। अब मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम पे लेके जाता हूँ तो किस तरीके से करेक्शन को देखना चाहिए, किस तरीके से करेक्शन के रेजोल्यूशन की बात होती है। आप छोटे टाइम फ्रेम पे देखिए, एक बात हमेशा याद रखें, पहली रैली थोड़ा सा खतरा होता है, लेकिन करेक्शन का रेजोल्यूशन ये देखिए आप, इसको देखिए, ये क्या ब्रेकआउट, बहुत ही जबरदस्त ब्रेकआउट, और इसमें आपका स्टॉप लॉस बहुत ही कम, लेकिन उसके बाद बढ़िया रैली 200 वीक्स के सिंपल मूविंग एवरेज ने बड़ा झटका दिया और करेक्शन आपके सामने आया। और एक बात और मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा, ये करेक्शन का रिजोल्यूशन अभी ज्यादा दूर शेयर गया नहीं है, लेकिन कल गैप अप ओपनिंग होगी, बहुत दूर भाग जाएगा। अब इसकी बेस फॉर्मेशन देखिए, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, तीन कैंडल ने इसका बेस का फॉर्मेशन किया। और उससे भी इंपॉर्टेंट बात, मैंने आपको हमेशा एक बात बताई है कि कभी भी कोई भी क्रॉस बने, जैसे बुलिश क्रॉस बनता है तो आप करेक्शन का इंतजार कीजिए, और ये करेक्शन आपके सामने आई। अब ये करेक्शन के रेजोल्यूशन की बात आ रही थी तो स्टॉप लॉस आपके पास रेडी पड़ा है 200 की रेंज में, लेकिन अभी आपको गया 224 पे ही तो गया। देखिए कल की डेट में ये भागने वाला है, नो डाउट, इतना जबरदस्त Dividend दिया तो भागने वाला है, बट रिजोल्यूशन की जब भी बात आती है तो छोटे टाइम फ्रेम पे जाइए और आपको दिख जाएगा कि कब रिजोल्यूशन। लेकिन यहाँ पे बड़ी रैली आने वाली है और मुझे लगता है ये 260 के लेवल को बहुत जल्दी टच करके और ऊपर भागने वाला है, क्योंकि बुलिश क्रॉस वीकली पे बहुत टाइम बाद, ये देखिए अब आप 2018 से लेकर अब बुलिश क्रॉस बना है, काफी इंपॉर्टेंट मैं इसको कहूंगा। डेली टाइम फ्रेम पे देखिए, डेली टाइम फ्रेम पे ऑलरेडी यहाँ पे जो बियरिश क्रॉस बना था कुछ दिन के लिए, वो पॉजिटिव बुलिश क्रॉस में बनने वाला है। साथ के साथ बेस, बेस मैं आपको बताऊंगा, देखिए बेस, ये बेस बना और इस बेस को जरा समझिए, 1 2 3 ऑलमोस्ट सिमिलर, थोड़ा थोड़ा ऊपर नीचे, लेकिन almost similar kind of situation. Volume आज की डेट में ही बढ़ता हुआ नजर आ गया। तो एक नजर आप देखिए, ये डेली टाइम फ्रेम चीज रिजॉल्व होगी कल की डेट में। देखिए कल की डेट में ये इस लेवल को इजीली पार कर ही देगा। और अगर आप थोड़ा सो सेफ जाते हो तो 240, लेकिन भाई जब 10-20 रुपए का Dividend डिक्लेयर किया तो यहां से लेके यहां गैप अप ओपनिंग होनी जरूरी है। अब आपको क्या सीधे गैप अप ओपनिंग को मिलेगी, फिर 260 के लेवल पे थोड़ा कंसोलिडेशन आपको देखने को मिल सकता है आगे की एंट्री के लिए। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.